नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। आइए आज हम सभी जानते हैं फर्न हर्बल में छुपा प्राचीन ayurvedic राज के बारे में। जी हाँ, छोटी फर्न खाने में स्वादिष्ट और पौष्टिक गुणों से भरपूर होती है। फर्न को हिंदी में फर्न, हरी लुगटा, गुथड़ा नामों से जानी जाती है। स्वादिष्ट निरोग फर्न हिमाचल, उत्तराखंड, झारखंड, असम, अरुणाचल प्रदेश इत्यादि पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है। फर्न सैकड़ों तरह के रोगों को नष्ट करने में सक्षम है। फर्न दो तरह के होते हैं, छोटी डंठल फर्न और बड़ी पतली फर्न। छोटी हरी फर्न स्वादिष्ट सब्जी बनाई जाती है। इसकी फर्न की कई प्रजातियां होती हैं, परंतु मुख्य रूप से फर्न दो तरह की होती है। जी हाँ, फर्न में मौजूद औषधीय गुणों के बारे में जानते हैं। हरी कोमल डंठल फर्न में omega three, omega six, vitamin A, vitamin B complex, vitamin C, potassium, copper, iron, fatty acid, sodium, phosphorus, magnesium, carotene और मिनरल्स उचित मात्रा में पाए जाते हैं, मौजूद होते हैं। छोटी फर्न और बड़ी फर्न में अंतर को जान लेते हैं। सबसे पहले छोटी फर्न के बारे में जानते हैं। छोटी फर्न बरसात के मौसम में जून, जुलाई, अगस्त में प्राकृतिक रूप से मिट्टी से गोलाकार निकलती है। मिट्टी से धीरे धीरे बाहर निकलकर खुलती है। गोलाकार मोटे कोमल डंठल की सब्जी बनाई जाती है। फर्न फैलने पर नहीं खाई जाती है। सब्जी वाली प्रजाति आज विज्ञान की मद्देनज़र से खेतों में उगाई जा रही है। आज विश्व भर में हरी कोमल डंठल फर्न की मांग तेजी से बढ़ रही है। विज्ञान हरी कोमल डंठल फर्न को खास स्वास्थ्यवर्धक फायदेमंद सिद्ध कर चुकी है। अब बड़ी फर्न के बारे में जान लेते हैं। बड़ी चौड़ी हरे पत्तेदार फर्न घरों में सजावट के लिए गमलों में उगाई जाती है। बड़ी फर्न खाई नहीं जाती है। बड़ी फर्न को गलती से भी नहीं खाना चाहिए। बड़ी फर्न को खाने से कई तरह के स्वास्थ्य संबंधी नुकसान होते हैं। केवल छोटी कोमल डंठल गोलाकार हरी फर्न ही सब्जी के रूप में खानी चाहिए तो ही फायदेमंद होती है, जो कि सब्जी मंडी, सब्जी बाजार में उपलब्ध होती है। छोटी कोमल डंठल गोलाकार हरी फर्न के औषधीय गुणों के बारे में जान लेते हैं। डायबिटीज दूर रखती है हरी कोमल गोलाकार डंठल फर्न। जी हाँ, डायबिटीज से दूर रखने में हरी कोमल गोलाकार डंठल फर्न रामबाण दवा है। प्राचीन काल में लोग पर्वतीय क्षेत्रों में हरी कोमल गोलाकार डंठल फर्न की सब्जी सेवन करते थे और डायबिटीज जैसी घातक बीमारियों से दूर रहते थे। आयुर्वेद में हरी कोमल गोलाकार डंठल फर्न का विशेष स्थान है। लीवर आंतों की बीमारी तुरंत मिटाती है ये। जी हाँ, लीवर गड़बड़ को ठीक करने और आंतों में सूजन या आंतों से संबंधित बीमारियों को तुरंत ठीक करने में हरी कोमल फर्न की सब्जी खाने और हल्की आंच में हरी फर्न गोलाकार डंठल उबाल करके खाने से तुरंत आराम मिलता है। फर्न की जड़ गांठ ठीक करती है और फोड़े फुंसियाँ भी ठीक करती है। जी हाँ, फर्न की जड़ गांठ को बारीक बारीक कूट करके पीसकर फोड़े फुंसी वाली जगह के चारों ओर लगाने से फोड़े फुंसी तुरंत ही ठीक हो जाते हैं, जख्म शीघ्र ही भर जाती हैं। जी हाँ, चोट लगने पर फर्न गांठ जड़। जी हाँ, चोट लगने पर फर्न की जड़ गांठ को पीस करके लेप करना है आपको, चोट वाली जगह पर जख्म के चारों ओर लगाना है। इससे दर्द से छुटकारा मिलता है और शीघ्र ही दर्द ठीक हो जाता है। इसके अलावा कैंसर को ये दूर करती है। फर्न की हरी छोटी कोमल गोलाकार डंठल का सेवन हर तरह के कैंसर से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। छोटी हरी कोमल डंठल फर्न एंटीऑक्सीडेंट है। कैंसर पीड़ित व्यक्ति को छोटी कोमल डंठल फर्न की सब्जी और उबाल करके जरूर खिलानी चाहिए, तभी उसको लाभ होता है। गठिया जोड़ों के दर्द में फर्न का उपयोग। जी हाँ, फर्न की जड़ गांठ को बारीक कूटकर लेप जोड़ों के दर्द गठिया वाले उंगलियों पर लगाएं। फर्न जड़ गांठ लेप दर्द के साथ साथ गठिया के जोड़ों का दर्द भी ठीक करने में सक्षम है। और हरी छोटी कोमल डंठल फर्न की सब्जी सेवन करने से मांसपेशियां और हड्डियां मजबूत बनती हैं। इसके अलावा ये आंखों की रोशनी भी बढ़ाती है। छोटी कोमल रस वाली डंठल फर्न सेवन करने से आंखों की रोशनी तेज होती है। Fern vitamin C, vitamin B complex, omega three, omega six minerals से भरपूर होती है। जी हाँ, फर्न की सब्जी का सेवन कभी भी गर्भवती महिला को नहीं करना चाहिए, अन्यथा फायदे की जगह नुकसान हो सकता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए फर्न से रिलेटेड। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।